जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my JAAN पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हैं Pakistan Jf 17 jet को लेकर बहुत ज़्यादा अग्रेसिव रहता है। Pakistan के हिसाब से Jf 17 jet ना सिर्फ मतलब, अ, दुनिया का सबसे बेहतरीन फाइटर जेट है, बल्कि इस रेंज में Jf 17 को टक्कर देने लायक कोई और फाइटर एयरक्राफ्ट अब तक नहीं बना है। Pakistan इसलिए आगे आने वाले टाइम में 200 के करीब ये फाइटर जेट को इस्तेमाल करेगा। इसके साथ साथ दूसरे देशों को भी Pakistan ये फाइटर जेट को ज़्यादा से ज़्यादा बेचने की कोशिश करता है। आप सब जानते हैं म्यांमार और नाइजीरिया की एयरफोर्स में Jf 17 jet एक्टिव है। हालांकि जितने देश Jf 17 को खरीदेंगे Pakistan को इकोनॉमिक हिसाब से कोई बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा। हाँ, नाम हो सकता है Jf 17 jet का, लेकिन इकोनॉमी के हिसाब से Pakistan को भी बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा, क्योंकि Pakistan को इस जेट मतलब Pakistan का इस जेट को बनाने के पीछे मतलब टेक्नोलॉजी के हिसाब से कोई बहुत बड़ा हाथ नहीं है। 70-80% कंपोनेंट तो चीन में बनकर आता है, बाकी इंजन और, अ, दूसरे राडार वगैरह और कुछ मिसाइल वगैरह यूरोपियन या फिर Russia और दूसरे देशों से बनकर आता है। Pakistan में सिर्फ ये जेट को असेंबल करके बेचा जाता है या फिर Pakistan खुद इसे इस्तेमाल करता है, क्योंकि, अ, ये जेट पहले Pakistan के लिए बना था, इसी वजह से ये जेट जितना भी बिकेगा या फिर जो भी अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, नो डाउट Pakistan का नाम जाएगा इसमें, इसके पीछे। और आप सब जानते हैं कुछ दिन पहले ये न्यूज आया था अर्जेंटीना तकरीबन 12 के करीब Jf 17 jet को खरीदने वाला है। हालांकि बाद में वो न्यूज, अ, फेक साबित हुई, लेकिन अब और एक न्यूज आ रहा है और वो थोड़ा आप कह सकते हो, अ, कंफ्यूजिंग है या फिर शॉकिंग है, क्योंकि Pakistan अब Malaysia को Jf 17 बेचने की रेस में खुद पीछे हट गया है। हाँ, Malaysia अगर Jf 17 को, अ, मतलब कैंसिल करता वो एक अलग बात होता, लेकिन अब खुद Pakistan ही ये एक तरीके से आप बोल सकते हो ऐलान किया है या फिर, अ, स्टेप लिया है, वो Malaysia को फाइटर जेट नहीं बेचेगा। क्योंकि अब अगर 2-3, अ, महीने या फिर एक साल डेढ़ साल तक पीछे जाओगे, Malaysia Pakistan का बहुत बड़ा अच्छा दोस्त देश था और ये दोनों देश और टर्की एक साथ मिलकर हमारे कश्मीर के ऊपर बहुत उल्टा सीधा बयान भी दिए थे और एक तरीके से Pakistan की तरफ से ये कैंपेन चल रहा था, Malaysia तो हमारे Tejas jet को कंसिडर ही नहीं करेगा और Jf 17 jet खरीदने का मतलब, अ, प्रोसेस तकरीबन तय है। और साउथ कोरिया के मीडिया में भी ये खबर आया था, Malaysia, अ, मतलब Jf 17 और T-50 jet को ही दोनों जेट में से कि किसी एक को चुनेगा। लेकिन जब जेट बेचने की बारी आई तो खुद Pakistan इस रेस से क्यों अलग कर दिया? क्योंकि दोस्तों इसी साल September 22 तारीख तक आखिरी डेट था जो Malaysia की, अ, गवर्नमेंट को जो उनका tender जारी किया गया था तकरीबन 18 फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए, उसके लिए बहुत सारे देश मतलब अपना रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन में ये बता रहे थे कि Malaysia को ये फाइटर एयरक्राफ्ट चाहिए, हमारे पास ये फाइटर एयरक्राफ्ट है और ये इतना ताकतवर है और आगे जाकर Malaysia की एयरफोर्स को ये इतना स्ट्रांग करेगा। लेकिन Pakistan की Jf 17 इस रेस में कोई भी इंफॉर्मेशन Malaysia की गवर्नमेंट को नहीं दी। हालांकि हमारे Tejas के साथ और भी 5 देश की फाइटर एयरक्राफ्ट इस रेस में है। अब दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा Pakistan क्यों खुद अपने तरफ से इस रेस से अलग हो गया, इसके पीछे क्या वजह हो सकता है। अगर अब Pakistan की Jf 17 Malaysia को फाइटर एयरक्राफ्ट बेचने की रेस से अलग हो गया है तो क्या हमारा Tejas jet का चांस थोड़ा बढ़ गया है। इसके साथ दोस्तों आखिर में मैं बात करूंगा कैसे तालिबान Pakistan को धमकी दिया है, जिस वजह से Pakistan की जो एयरलाइन से पीएल है वो अब अफगानिस्तान के लिए उड़ान भरने के लिए रोक दिया गया है। वो टॉपिक क्या है वो आखिर में आप सबके साथ बात करूंगा। जानने के लिए आप आखिर तक ये वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए।
दोस्तों, सच कहे तो अब Pakistan Malaysia को फाइटर जेट बेचने की रेस से खुद को अलग करना ये एक बहुत बड़ा अजीब फैसला है, क्योंकि दो साल पहले टर्की, Pakistan और Malaysia इस्लामिस्ट न्यूज़ चैनल बनाने वाले थे, तो अब Pakistan Islamist fighter aircraft Jf 17 को Malaysia को क्यों बेचने से रोक रहा है ये खुद Pakistan ही बता सकते हैं। लेकिन दो तीन कारण लग रहा है शायद इसी वजह से Pakistan ये स्टेप लिया है। बड़ा कारण ये हो सकता है शायद Pakistan को पहले से ही पता चल गया होगा अब Malaysia Jf 17 jet को लेकर कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। देखिए, Pakistan की मीडिया या फिर उनके जो सो कॉल्ड डिफेंस एक्सपर्ट है वो कुछ भी दावा करे, लेकिन हकीकत हकीकत होता है। मैंने आपको बहुत बार बताया हूँ Jf 17 reject होने के पीछे बड़ा कारण ये है, वो चाइनीज ऑरिजिन का जेट है। हाँ, उसको Pakistan चाहे जितना भी कह ले कि हम ये जेट को बना रहे हैं, लेकिन सब जानते हैं उनका, लेकिन सब जानते हैं वो जेट का ज़्यादातर कंपोनेंट चीन में बनता है। और अब प्रेजेंट टाइम में Malaysia का साउथ चाइना सी एरिया में या फिर उस एरिया में बड़ा दुश्मन चीन है। हाँ, इंडोनेशिया और आसपास में और कुछ देशों के साथ छोटा-मोटा विवाद तो है, लेकिन बड़ा विवाद चीन के साथ है। तो आप मुझे बताओ, जो देश आपका दुश्मन है, कैसे आप उस देश का एयरक्राफ्ट इस्तेमाल कर सकते हो? अगर कभी ज़रूरत हुई तो चीन Malaysia को स्पेयर पार्ट वगैरह रोक कर वो जेट को ग्राउंडेड कर सकता है। इसी वजह से Malaysia Jf 17 के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं था। लेकिन Pakistan को ये लगा होगा अगर वो जेट खरीदेंगे नहीं तो फिर हम ये रेस से भाग लेकर क्या फ़ायदा होगा। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है, भारत के अलावा अब जो और पांच देश, अ, शामिल हुए हैं Malaysia को फाइटर जेट बेचने की रेस में, उसमें चीन और टर्की भी है। अब एक तो हो गया Russia का Mig-35, हमारा Tejas, अम, साउथ कोरिया का टी फिफ्टी, China का Hongdu L10, टर्की का भी एक फाइटर एयरक्राफ्ट है और Italy का भी एक, अ, light weight attack fighter aircraft है। इसमें टर्की, China और Italy ये तीनों का तो कोई चांस है नहीं, फिर भी ये तीनों उस रेस में शामिल होना चाहते हैं ताकि कुछ ना कुछ तो उनका जो फाइटर एयरक्राफ्ट है उनको पब्लिसिटी मिले। तो इस हिसाब से Pakistan को भी शामिल होना था और बाद में वो Malaysia की सरकार के साथ नेगोशिएशन कर सकते थे या फिर अपना इन्फ्लुएंस को डाल सकते थे। अगर आप रेस में शामिल ही नहीं हो गए तो आपका फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदने के चांस तो पहले से ही खत्म हो गया। ये दोस्तों गड़बड़ लग रहा था पिछले साल ही, जब, अ, पिछली बार Malaysia का एयर शो हुआ था, उसमें Jf 17 को Pakistan आखिरी वक्त में भेजना बंद कर दिया था। लगा था कि नहीं, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। और एक बड़ा कारण है शायद Pakistan को ये लगा होगा वो ऐसा करके सऊदी अरब को नाराज कर सकता है। जी हाँ, आप सब जानते हैं जब से ऐलान किए थे इमरान खान, वो टर्की, Malaysia और Pakistan मिलाकर और एक नया इस्लामिक ब्लॉक बनाएंगे, तब सऊदी अरब बहुत ज़्यादा नाराज हुआ था। अब Pakistan को ये लगा होगा अगर हम कुछ फाइटर एयरक्राफ्ट बेचेंगे Malaysia को, हमें तो इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा फायदा कुछ नहीं होगा, सारा पैसा तो चीन के पास ही जाएगा। लेकिन सऊदी अरब को लग सकता है कि नहीं, Pakistan फिर से सुधरा नहीं और ये मेरे खिलाफ और एक ग्रुप बना रहा है। इसके बाद सऊदी अरब से जो भी मदद Pakistan को आ रहा है वो और ज़्यादा रुक सकता है। इसी वजह से Pakistan ये स्टेप लिया है।
अब आपकी बड़ा सवाल यह होगा, अगर आप Jf 17 निकल गया है तो क्या Tejas Malaysia के एयरफोर्स में आगे आने वाले टाइम में शामिल होगा? क्या अब Malaysia Tejas फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदने की चांस बढ़ गया है? देखिए Jf 17 तो कभी रेस में था नहीं, हमारा मेन मुकाबला साउथ कोरिया की टी फिफ्टी के साथ था। हालांकि अब Russia भी Mig-35 को ऑफर किया है, लेकिन Malaysia फिर से रशियन फाइटर एयरक्राफ्ट के ओर जाएगा इसका चांस भी कम है, क्योंकि इसके पीछे रशियन फाइटर एयरक्राफ्ट जो पहले Malaysia यूज कर रहा था उनका परफॉर्मेंस या फिर आफ्टर मतलब या फिर खरीदने के बाद सर्विस से वो बहुत ज़्यादा खुश नहीं था। अभी भी सुखोई 30 Malaysia के एयरफोर्स में है। अब जो ये नया tender जारी किए हैं ये पुराने MiG-29 के बदले ही जारी किए हैं, और जो MiG-29 अब Malaysia रिटायर किया था वो भी कोई बहुत ज़्यादा पुराना नहीं हो गए थे, लेकिन स्पेयर पार्ट वगैरह और सपोर्ट Russia से उतना ज़्यादा नहीं मिला, इसलिए MiG-29 के बदले फिर से MiG-35 की तरफ Malaysia जाने के चांस काफ़ी कम है। अब भारत ने ये बड़ा ऑफर दिया है, जितने भी Tejas jet Malaysia खरीदेगा उसमें कोई भी इजरायली कंपोनेंट नहीं होंगे। देखिए, आप सब जानते हैं हमारा Tejas की जो राडार है वो इजराइल का है। हालांकि Malaysia और इजराइल को लेकर कोई बहुत बड़ा दुश्मनी तो है नहीं, लेकिन ये जितने इस्लामिस्ट कंट्री है आप सब जानते हो उनका नेचर मतलब थोड़ा अजीब टाइप का होता है। ये जोश में आकर कोई भी देश के खिलाफ कुछ भी बोल देते हैं, फिर बाद में पता लगता है कि अरे यार ये देश के साथ हम दुश्मनी करके बड़ा गलती कर दिए, हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। अगर कभी Malaysia जोश में आकर इजराइल के ऊपर कुछ इधर उधर बोल दिया या फिर पैलेस्टीन को लेकर कुछ बोल दिया तो जाहिर सी बात है इजराइल नाराज होगा और वो Malaysia को एक पनिश करने की कोशिश करेगा। इसलिए ये सारे प्रॉब्लम आने से पहले ही भारत ने Malaysia को ये ऑफर दे दिया है, जो भी राडार लगेगा Tejas jet में वो हमारा उत्तम राडार होगा, इजराइल का राडार इसमें इस्तेमाल नहीं होगा। इसी वजह से फ्यूचर में Malaysia को कोई प्रॉब्लम ना आए। इसके साथ दोस्तों, अगर आप पिछले एक दो महीने पीछे जाओगे तो आप सबको पता होगा एक न्यूज आई थी, भारत अब Malaysia से ये बातचीत कर रहा है, हम Malaysia की जो पाम ऑयल है उसे खरीदेंगे और बदले में वो हमारा Tejas jet ले, क्योंकि Malaysia और इंडोनेशिया पाम ऑयल के सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर कंट्री है और भारत Malaysia से सबसे ज़्यादा पाम ऑयल को खरीदता है, तो ये एक बहुत अच्छा डील हो सकता है। अब सब कुछ हमारे ऑफिशियल के ऊपर है, वो Malaysia के साथ कितना अच्छा नेगोशिएशन करते हैं और Tejas jet को बेचने के लिए कितना ज़्यादा सीरियस होकर कोशिश कर रहे हैं। मुझे तो लग रहा है कि रास्ता बिल्कुल सही है। बाकी आगे इसके ऊपर अगर कोई बड़ा अपडेट आया तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा।